हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल online shikshan पर। मित्रों फटाफट जुड़ जाइए और अपने प्रकाश सर की बात मान लिया करिए। आप थोड़ा सा फटाफट शेयर कर दीजिए उन बच्चों को जो बच्चे अभी तक नहीं जुड़े हैं। जैसा कि देख रहे हैं कि बहुत पास में आपका एग्ज़ाम है और आप लोग की संख्या धीरे धीरे कम होती जा रही है। आखिर कारण क्या है बताइए कुछ। और जितने भी बच्चे हैं कम से कम वह तो रेगुलर बनाए रखें अपना, और इसका सारे जितने भी क्वेश्चन बताए जाते हैं आपके उसका नोट्स भी प्रिपेयर करते चलें, है ना। जो क्वेश्चन नहीं आता है कमेंट बॉक्स में बोलिए, उसको फिर से बताया जाएगा आपको, है ना। चलिए मित्रों, तो आप फटाफट शेयर कर दीजिए, हम स्टार्ट कर लेते हैं। हमने 25 क्वेश्चन तक देख लिया था कल, जो बच्चे नहीं देखे हैं कल का वीडियो ज़रूर देखें। आज 26 क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ हैं हम। इसमें देखिए यह क्वेश्चन हम बता दें दोस्तों, इसमें रॉन्ग लगाया हुआ है, आंसर तो सही आया है लेकिन लगाया गलत है, माइनस की जगह प्लस, प्लस की जगह माइनस किया है। तो आप लोग इतना मान लीजिए, आप सीरीज के भरोसे न रहिए, अगर अपने अनुसार करते हैं कॉन्सेप्ट के अनुसार तो आप सही करेंगे, है ना। तो ये पहला क्वेश्चन ये बोल रहा है, यदि किसी वृत्त में उसके किसी लघु चाप का अंश 70 डिग्री है, 70 डिग्री है, तो उसके दीर्घ चाप अंश आ, क्या होगा, दीर्घ चाप का एंगल क्या होगा, आपको यह बताना है। तो अच्छा आप बताइए, अगर हम बोलें यहाँ से हमको एक चाप काटनी है, यह है लाइन, और यहाँ से परपेंडिकुलर एक चाप काटनी है हमें, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपना अपना जो है कि प्रकार, जो गोलाई प्रकार होता है उसको रखेंगे। यहाँ पे रखने के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, कैंपस से काट देंगे, फिर यहाँ पे रखेंगे, यहाँ पे ऐसे काट देंगे। तो जो एंगल, जो एंगल है भैया अंदर वाला, अगर हम केवल एक की बात करें, एक की बात करें, यहाँ से काटे, ये एंगल केवल अंदर वाला जो है, अंदर वाला, उसका जो चाप दिया है ना वह सत्तर डिग्री दिया है, और आपसे पूछ रहा है बाहर वाला कितना होगा या पूरा जो बचा है वो कितना होगा। तो जाहिर सी बात है किसी एक सर्कल में 360 डिग्री का एंगल बनता है, है ना। तो 360 माइनस आप 70 कर लेंगे, कितना आएगा, 290 आएगा कि नहीं आएगा मित्रों, 290 आएगा ना। तो बस यही आपको बताना है, इसमें वही सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। देखिए किसी वृत्त का अंश माप 360 डिग्री होता है, आपको पता है। अगर लघु चाप आपको दिया है 70 डिग्री, तो यहाँ पे बस माइनस कर लीजिए आप, यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। माइनस कर लेंगे, आपका राइट आंसर आ जाएगा 290 मित्रों। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बेहद आसान क्वेश्चन है, करिए फटाफट आप लोग। 27 नंबर का क्वेश्चन, चौदह minus five x minus x square का गुणनखंड क्या होगा। दोस्तों हमने आपको बहुत ही बार बताया है कि जब भी यहाँ पे एक्स स्क्वायर हो, यहाँ पे चौदह हो, तो उसका गुणनखंड करेंगे, कितना आ जाएगा, चौदह आ जाएगा। केवल अंकीय मान का गुणनखंड करेंगे, ठीक है, केवल चर राशि का।
अचर का नहीं करेंगे, कांस्टेंट का करेंगे। तो चौदह आ गया और बीच में बचा फाइव, तो बताइए सात को चौदह को किस दो रूप में तोड़ लें कि गुणा करने पर चौदह आ जाए और जोड़ने घटाने पर फाइव आ जाए। तो आपको पता है सात दूनी चौदह होता है, सात और दो, सात दूनी चौदह, सात गुणे दो चौदह, सात माइनस दो पाँच आ गया। ठीक है, बस अब कर लेंगे। देखिए इसका डायरेक्ट फंडा है, माइनस का प्लस होता है, माइनस माइनस प्लस का माइनस होता है। तो एक तो हमारा बड़ा वाला है तो सेवन आएगा, छोटा वाला क्या आ जाएगा भैया, छोटा वाला क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा। तो याद रखेंगे जो छोटा वाला जो है भैया हमारा दो आएगा और बड़ा वाला हमारा सेवन आएगा। इस तरह कुछ हमको नज़ारे देखने को मिलेंगे, है ना। तो यानी कि जो हमारा राइट आंसर होगा यक्स बराबर कितना होगा, यक्स बराबर माइनस सेवन होगा और एक यक्स बराबर में दो हो जाएगा, यह होगा, दो वैल्यू हमारा मिलेगा। लेकिन आपको इस तरह नहीं लगाना है मित्रों, आपको सिर्फ और सिर्फ गुणनखंड मेथड से ही लगाना है। तो आपको इस मेथड को फॉलो करना होगा। यक्स स्क्वायर माइनस दो यक्स माइनस दो यक्स, सॉरी प्लस दो यक्स है, यहाँ पे माइनस एक्स स्क्वायर है। आप बराबर में जीरो रहता तो उसको माइनस को कॉमन कर लेते, लेकिन यहाँ पे जीरो नहीं है तो हम लेके चलते हैं इसी तरह। यक्स स्क्वायर माइनस दो यक्स, सॉरी प्लस दो यक्स माइनस सेवन एक्स और प्लस का चौदह है। बस अब निकाल लीजिए, इसमें से यक्स कॉमन करिए तो क्या बचेगा, यक्स माइनस दो बचेगा। अगर माइनस एक्स कॉमन करेंगे इसमें से तो आपका क्या बचेगा, यक्स माइनस दो बचेगा। और इसमें से भी माइनस सेवन कॉमन करेंगे तो यहाँ भी यक्स माइनस दो बचेगा, बचेगा ना बचेगा। तो बस यहाँ पे माइनस एक्स, यहाँ पे माइनस सेवन है, माइनस एक्स बराबर माइनस सेवन, यानी कि माइनस एक्स बराबर सेवन, यानी कि एक्स बराबर माइनस सेवन। एक तो एक्स बराबर माइनस सेवन आपका आ जाएगा और एक आ जाएगा भैया एक्स बराबर दो आ जाएगा। सारे बच्चों को समझ में आया? सारे बच्चों को समझ में आ गया? आ गया तो आगे चलते हैं। ट्वेंटी एट का बेहद आसान क्वेश्चन है, x square plus eight x plus seventeen, x square plus eight x plus seventeen में अगर एक्स प्लस तीन से भाग देते हैं तो भागफल क्या, भागफल तथा शेषफल क्या बचता है। देखिए मित्रों, हम आपको एक चीज़ बताते हैं, इसमें सिंपल सी फंडा है आपको, एक्स प्लस तीन दिया है ना, क्या बचेगा इसमें, तो आप क्या करेंगे, एक्स बराबर माइनस तीन रख देंगे, एक्स बराबर माइनस तीन रख दीजिए। एक्स बराबर माइनस तीन रखने से देखिए हमको क्या मिलता है, यहाँ पे तीन का स्क्वायर करेंगे तो तीन तरीका नौ होगा, होगा ना। अब यहाँ पे आठ त्रिक चौबीस, माइनस है तो माइनस चौबीस, माइनस चौबीस होगा कि नहीं होगा बताइए। और यहाँ पे प्लस सेवनटीन है, प्लस सेवनटीन लिख लीजिए आप। अब इस सबको हल कर दीजिए, सेवनटीन प्लस नाइन करेंगे तो सत्रह तीन बीस और आपका छः है तो कितना हो गया छब्बीस। अब छब्बीस माइनस चौबीस कर देंगे तो कितना आएगा, देखिए शेषफल दो आ गया कि नहीं हो गया। तो ये एक तो यह आसान तरीका है कि जब आपको जिससे भाग देने के लिए बोल रहा है आप उसी को क्या करेंगे, एक्स बराबर माइनस तीन मान लेंगे, यहाँ से एक्स बराबर माइनस तीन हो जाएगा, हो गया एक्स बराबर माइनस तीन हो गया। अब इस बराबर जो माइनस तीन है भैया एक्स के इक्वल टू, तो अब इस एक्स की पूरी की पूरी वैल्यू आप अगर इसमें रख देते हैं रख देते हैं तो आपका क्या आ जाएगा, शेषफल आ जाएगा। ठीक है मित्र, अगर जीरो बचता है तो इसका मतलब पूरा का पूरा भाग चला जाएगा, अगर जीरो नहीं बचता है, कुछ शेषफल बचता है, मतलब कुछ अंक आते हैं, तो वही आपका शेषफल हो जाएगा। ठीक है ना, इस तरह निकालेंगे। अब क्या पूछा है दूसरा, भागफल पूछा है। भागफल पूछा है तो बस सिंपल सा हमने बहुत बार बताया है आपको, x plus three, x plus three, x square plus आठ एक्स प्लस आठ एक्स प्लस सत्रह। अब इसमें भाग दे लेंगे आप, जब यक्स है तो यक्स बार में पहले जाएगा, यहाँ पे यक्स स्क्वायर आएगा और प्लस तीन यक्स होगा, होगा कि नहीं होगा। अब यक्स माइनस, यहाँ भी माइनस, यह दोनों कैंसिल, तो आठ में से माइनस तीन यक्स जाएगा तो क्या बचेगा, फाइव एक्स बचेगा मित्र, फाइव एक्स बचेगा ना। फाइव एक्स प्लस सेवनटीन बचा है तो सेवनटीन को नीचे ले लेंगे, तो फाइव एक्स प्लस सेवनटीन हो गया। अब इस बार कितनी बार जाएगा, इस बार जाएगा प्लस फाइव बार जाएगा, प्लस फाइव बार जाएगा तो फाइव एक्स पाँच तीन पंद्रह, तो फाइव एक्स यहाँ पे फाइव एक्स प्लस सेवनटीन है, तो आप क्या कर लेंगे, five x plus five x plus पंद्रह, फाइव एक्स प्लस पंद्रह का मतलब है पाँच एक्स पाँच एक्स कैंसिल हो गया, साइन बदलेंगे और सत्रह माइनस पंद्रह गया था दो शेषफल आ गया। तो इस तरह भी आप निकाल सकते हैं मित्र, आराम से भाग दीजिए, नहीं आता है तो फिर से बताएंगे, क्योंकि बोर्ड पे पढ़ाने का मतलब है कि आपको नहीं दिखेगा कि राजन सीरीज है कि भैया ठाकुर प्रसाद जी का है कि पवन सीरीज है। इस वजह से हम आपको बोर्ड पे ना करा के इस पे कराने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि यह सारी चीज़ें हम बहुत बार करा चुके हैं आपको बोर्ड पे, है ना। तो जिसको बेसिक देखना है वो क्लास देख सकता है प्लेलिस्ट में आके अपना, ठीक है। अब इसमें देखिए आपको क्या बताना है, आंकड़ों का माध्यिका बताना है। तो हमने बताया था आपको माध्यिका कैसे निकालते हैं, माध्यिका कैसे निकालते हैं बताइए। आठ बालिकाएं हैं, आठ बालिकाएं हैं, सबको ऐड करते हैं, सबको ऐड करेंगे माध्यिका निकल जाएगा। ठीक है मित्र, इसको आप आराम से कर सकते हैं, इसमें कुछ नहीं करना है। देखिए हम ऐड करते हैं आपको, देखिए 140 है, 138 है, 148 है, 150 है, 137 है, 133 है, 135 है, 142 है, इतनी संख्याएं हैं। तो हम सबसे पहले राउंड फिगर लेते हैं। 140 में 100 ले लिए, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, यहाँ टोटल कितना आ गया राउंड फिगर में, 800 आ गया। अब लेकिन यहाँ पे 40 बच रहा है, 40 और देखिए 50, 40 पहले उसको ले लेते हैं। देखिए 40 और 38 कितना हो गया, 40 और 38 कितना हो गया भैया, 78 हो गया। अठहत्तर, सेवेंटी एट में, सेवेंटी एट में प्लस आप 48 जोड़ लीजिए, 78 में 48 जोड़ेंगे ये वाला तो कितना हो जाएगा, जोड़िए 78 में अगर 2 दे देंगे तो 80 हो जाएगा, 80 प्लस 40 करेंगे, 80 प्लस 40 का मतलब 120, 126 हो गया, 126 हो गया। फिर 50 जोड़ लिए 126 में, तो 126 में जब 50 जोड़ेंगे, देखिए 800 पहले से आ चुका है। अभी जो बच्चे जुड़ रहे होंगे सोच रहे होंगे सर गलत बता रहे हैं, लेकिन सही है बच्चा। 126 में जब 50 जोड़ेंगे तो 50 बीस सत्तर, एक सौ छिहत्तर होगा। कितना होगा, 176 होगा। 176 में प्लस 37 जोड़ लीजिए, तो 76 में अगर 4 जोड़ते हैं तो 80 होता है, है ना, तो 180 हो जाएगा। बचा कितना आपका 33।
तैंतीस बचा ना, तो एक सौ अस्सी में अगर बीस जोड़ेंगे तो दो सौ होगा, दो सौ होगा ना, और इधर तेरह बच जाएगा, यानी दो सौ तेरह हो गया अभी तक में, अभी तक में दो सौ तेरह मिला। फिर यहाँ पे तैंतीस जोड़ लीजिए, अब तैंतीस जोड़ेंगे दो सौ तेरह में तो तीन जोड़े तो छः हो गया, यानी कि दो सौ सोलह, दो सौ सोलह में अगर तीस जोड़ेंगे तो दो सौ छियालीस, दो सौ छियालीस में फिर पैंतीस जोड़ लीजिए, पैंतीस जोड़ेंगे दो सौ छियालीस में तो जोड़िए जोड़िए आप लोग, देखिए दो सौ छियालीस में पैंतीस जोड़ेंगे तो छः पाँच ग्यारह और चार तीन सात एक आठ और यहाँ पे दो, दो सौ इक्यासी आ गया। दो सौ इक्यासी में फिर से बयालीस जोड़ लीजिए, फाइनल हमारा आ गया दो सौ इक्यासी, दो सौ इक्यासी और बयालीस, और इधर हमारा आठ सौ पहले से था राउंड फिगर वाला, तो यहाँ पे जोड़ लीजिए दो एक तीन, आठ चार बारह को दो, हाथ में एक, दो एक तीन। अब तीन सौ तेईस को आठ सौ में जोड़ लीजिए तो कितना हो जाएगा, तीन, तीन सौ तेईस, आठ, आठ दो दस एक ग्यारह, ग्यारह सौ तेईस आ गया। ग्यारह सौ तेईस, ग्यारह सौ तेईस को अब आप क्या करेंगे, आठ से डिवाइड कर देंगे, करिए तो देखिए आठ एक कम आठ कितना बचा, आठ एक कम आठ, आठ दो दस तीन, तीन बचा बत्तीस, है ना, बत्तीस बचा, आठ के आठ सोलह, आठ तीन चौबीस, आठ चौको बत्तीस, आठ चौको बत्तीस आ रहा है, आठ चौको बत्तीस आ रहा है भैया, आठ चौको बत्तीस। यहाँ पे आंसर गलत दिया है क्या, हो सकता है आंसर गलत दिया हो, ठीक है बच्चा, आंसर हो सकता है गलत दिया हो। आठ चौको बत्तीस, देख लीजिए, काटिए ग्यारह सौ तेईस को कितना होगा, आठ दो दस एक ग्यारह, ग्यारह सौ तेईस सही तो आ रहा है। तो ग्यारह सौ तेईस में अगर आप आठ से डिवाइड करते हैं तो आठ एकम आठ, आठ दो दस एक ग्यारह, यानी कि तीन, तीन दो आठ चौको बत्तीस, बचा उधर तीन, तो आठ चौको बत्तीस भाग नहीं जाएगा तो जीरो आएगा, जीरो दशमलव मतलब एक सौ चालीस दशमलव कुछ आने वाला है। यहाँ पे आपका जो ये दिया है ना, यहाँ पे एक सौ उनतालीस गलत दिया है भैया, आप इसे चेक कर लेंगे, है ना। नेक्स्ट देखते हैं, वाहक चेक किसे कहते हैं। यह चेक मतलब वाहक चेक एक ऐसा चेक होता है, किसी व्यक्ति का नाम होता है उसमें, वह स्वयं अथवा किसी वाहक के द्वारा लिखी धनराशि को बैंक से प्राप्त कर सकता है। चेक पर खातेदार का हस्ताक्षर आवश्यक है। जैसे आपने कोई चेक ले लिया, मान लीजिए आप कहीं काम कर रहे हैं, वहाँ का मालिक आपको चेक देता है, मतलब कि कहता है भैया समय नहीं है बैंक से पैसा निकालने के लिए, आप चेक ले लीजिए, तो आपको सिग्नेचर करके चेक दे देता है। आप उसे जाते हैं बैंक में उसे भजा लाते हैं, बोलते हैं ना भज गया, मतलब क्या हो गया, वह वह आपको पैसा मिल गया उससे। तो यही इसी को कहते हैं वाहक चेक, मतलब कि उस पर जो मालिक था आपका हस्ताक्षर करके आप दे दिया, खातेदार जो था, खाता जिसका था वह हस्ताक्षर करके दे दिया, आप गए उसे बैंक में ले जाकर उसे भजा लिए, भैया पैसा पा गए जितना पाना था। तो इस तरह उसे बोलते हैं वाहक चेक, ठीक है ना, याद रखेंगे। चलिए, एक समकोण त्रिभुज के समकोण बनाने वाली समकोण बनाने वाली भुजाएं चार सेंटीमीटर छः सेंटीमीटर त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करिए। तो चार सेंटीमीटर छः सेंटीमीटर त्रिभुज त्रिभुज का क्या दिया है भैया, यह भुजा दिया हुआ है, तो उस त्रिभुज का क्षेत्रफल पूछ रहा है, तो जाहिर सी बात है निकल जाएगा कि नहीं निकल जाएगा। त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटे दो गुणे बेस इंटू हाइट होता है, यही तो होता है, एक बटे दो इंटू बेस इंटू हाइट होता है। तो एक बटे दो यानी कि one upon two into four into six हो गया, तो दो दो नहीं चार हो गया, दो छक्का बारह, आपका राइट आंसर कितना हो जाएगा बारह centimetre square, twelve centimetre square. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
बेहद आसान आसान क्वेश्चन है, इसमें कुछ नहीं करना है आप लोग को, आप लोग बस देखते चलिए। देखिए नाइन और यक्स बारह और सोलह, यह इतने दिए हैं, आपको समानुपात निकालना है। भैया सिंपल है, नाइन अपान यक्स करिए बराबर बारह बटे सोलह करिए, तो चार तीन बारह, चार चौके सोलह हो गया, तीन एक कम, तीन त्रिका नौ, यक्स बराबर कितना आ गया, यक्स बराबर बारह आ गया, आ गया कि नहीं बारह आ गया, बताइए बारह आ गया ना, बस ये हो गया आपका क्या भैया आंसर हो गया, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में गुणनखंड ज्ञात कीजिए। अभी जैसा सेम टू सेम ऊपर हमने बताया वैसे यहाँ भी आएगा, प्लस का क्या करेंगे माइनस, प्लस माइनस माइनस होके क्या बना देता है, प्लस बना देता है, प्लस का minus, plus into minus, minus का प्लस हो जाता है। अब दस और तीन में आपको देखना है कि गुणा करने पर दस आना चाहिए, जोड़ने घटाने पर तीन आना चाहिए, तो जाहिर सी बात है पाँच और दो होता है, पाँच और दो होता है। जब यहाँ पे प्लस होता है तो बड़ा वाला हमारा क्या हो जाता है, पाँच में हो जाता है, क्या हो जाता है भैया, पाँच में हो जाता है, और छोटा वाला पाँच दूनी दस यहाँ पे आ जाता है। मतलब कि एक यक्स की वैल्यू दो आएगा, एक माइनस पाँच आ जाएगा। समझ में आ रहा है? अन्यथा आप तो यहाँ पे सोल्यूशन दिया हुआ है, बिल्कुल सही सोल्यूशन है, आप इससे कर लेंगे, और इसको ज़्यादा डीप नहीं है, इसमें कुछ समझाने वाली बातें ही नहीं है, तो आप देख सकते हैं इसका सोल्यूशन। नेक्स्ट चलिएगा, प्रश्न संख्या थर्टी फोर की तरफ बढ़ते हैं। तो यक्स मतलब कि छः मीटर दिया है लंबाई और दो दशमलव पाँच मीटर ऊंचाई दिया है और पंद्रह सेंटीमीटर चौड़ाई वाली एक दीवार है, उसका आयतन ज्ञात करना है। तो आयतन का मतलब क्या होता है, उसमें तीन यूनिट आते हैं, है ना, मीटर क्यूब होता है, सेंटीमीटर क्यूब होता है, तो इस तरह के यूनिट आते हैं। तो आपको जाहिर सी बात है दोस्तों, जितने भी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई दिए हैं सबका मल्टीप्लाई कर लेना है आराम से। सिर्फ यह ध्यान देना है कि कहीं मीटर को सेंटीमीटर में तो नहीं, या मतलब कि यूनिट सेम है कि नहीं, अगर यूनिट सेम है तो सबका मल्टीप्लाई कर लेंगे। जैसे देखिए यहाँ पे यूनिट सेम नहीं है, यहाँ पे यूनिट सेम, यहाँ पंद्रह सेंटीमीटर है, तो पंद्रह सेंटीमीटर को पहले आपको मीटर में बदलना होगा। मीटर बदलने के लिए जीरो दशमलव एक पाँच लिखेंगे, जीरो दशमलव एक पाँच मीटर लिखेंगे। अब क्या करेंगे, जीरो दशमलव एक पाँच के साथ दो दशमलव पाँच में छः दशमलव जीरो में मल्टीप्लाई कर लेंगे। छः में जब पच्चीस का मल्टीप्लाई करेंगे, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ होता है, तो डेढ़ सौ का मतलब पंद्रह आ गया, पंद्रह आ गया, और जीरो दशमलव एक पाँच का मल्टीप्लाई कर लेंगे, जीरो दशमलव एक पाँच का देखिए सिंपल है, पंद्रह का स्क्वायर कितना होता है, दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस होता है। अब दशमलव लगाना है दो अंक पे, तो दो अंक पे लगा दीजिए, दो दशमलव दो पाँच आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है मित्र, समझ में आया कि नहीं समझ में आया? अगर नहीं समझ में आया तो एक बार फिर से वीडियो देखेंगे, अन्यथा लाइक करके जाएंगे, है ना दोस्तों। चलिए लाइक शेयर करना ना भूला करिए आप लोग। लाइक शेयर आप एक तरह से आदत अपने डाल लीजिए, जैसे हम आदत डालते हैं, डेली वीडियो लाते हैं, तो आप भी आदत बना लीजिए। अब देखिए यहाँ पे दिया है nine whole four upon five में किस संख्या से गुणा करें कि गुणनफल फोर्टी टू हो जाए। दोस्तों पहले आप इसको जो मिश्र में दिया हुआ है आपको, इसको पहले आप अपना सीधा साधा बदल लीजिए, अपने रेशियो बदल लीजिए, तो पाँच नौ पैंतालीस, चार उनचास, उनचास बटे पाँच आ गया। अब आपको क्या कह रहा है, इसमें किस चीज़ का गुणा करें कि गुणनफल फोर्टी टू आ जाए। तो सिंपल है, इधर उनचास बटे पाँच इधर क्या कर रहा है, एक से गुणा कर रहा है, इधर जाएगा तो क्या करेगा भैया, उलट जाएगा, यानी कि क्या हो जाएगा, बयालीस गुणे पाँच बटे उनचास हो जाएगा। अब आपको पता है उनचास भी सात से कटता है, बयालीस भी सात से कटता है, तो कटता है छः सत्ते बयालीस, छः बार में गया, और यहाँ पे सात सत्ते उनचास, यहाँ पे इसका मल्टीप्लाई तो छः पच्चीस तीस, तीस बटे सात आपका राइट आंसर हो गया कि नहीं हो गया मित्रों, हो गया ना। तो चलिए आगे चलते हैं फटाफट। अब देखिए बेहद आसान क्वेश्चन आ गया है आपके सामने, समानुपात के बाह्य पदों तथा मध्य पदों के गुणनफल में संबंध ज्ञात करिए। तो सिंपल सी बात है, अगर समान पद, अगर बाह्य पद है और अंतःपद है, बाह्य पद और अंतःपद का मतलब हम आपको बता देते हैं, जैसे ए अनुपात बी है, समानुपात सी अनुपात डी है, डी है मित्रों, डी है, तो यह बी और सी अंतः अनुपात है और ए और डी जो है बाह्य अनुपात है। तो ए और डी को एक साथ करिए आप, बी और सी का गुणा एक साथ करिए, जब दोनों बराबर आ जाते हैं ना तब संतुलन में माना जाता है, तब समानुपात आपका बिल्कुल फिट है, है ना। मतलब कि ए गुणे डी बराबर बी गुणे सी, ये बराबर आने चाहिए। अगर बराबर हैं तो बोला जाता है बाह्य पद बराबर अंतःपद, यानी कि जो आपका समानुपात दिया है रेशियो वाला वो बिल्कुल भी परफेक्ट है, है ना, उसमें कोई भी गलत नहीं है। जो वैल्यू है जैसे ए और बी और सी और डी, अगर यह हमारे अंतःपद गुणे बाह्य पद आ जाते हैं तो इसका मतलब यह बिल्कुल भी अपने रेशियो में परफेक्ट है, परफेक्ट है, है ना। तो याद रखिएगा मित्रों, अगर समानुपात होगा तो इसका मतलब अंतःपद गुणे बाह्य पद आना चाहिए, यही बोल रहा है। चलिए कर सकते हैं आप इसे। देखिए इसमें कोई भी नंबर मान लेंगे, इसमें कोई नंबर माना है, जैसे हमने ए बी सी डी माना, उसे कोई नंबर मान के आप कर सकते हैं, ठीक है ना। उसको कोई भी नंबर मान लेंगे, उसको बराबर ला देंगे बस मानने के बाद, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यदि छः साबुन का मूल्य चौबीस रुपये है तो सात साबुन का मूल्य बता दीजिए। सिंपल सा है, सिंपल सा है कि नहीं। देखिए अगर आप बताइए छः साबुन का मूल्य चौबीस रुपये है, कितना है, चौबीस रुपये है, तो एक को साबुन अगर आप एक्स्ट्रा लिए, एक साबुन मान लीजिए और दुकान से ले लिए, तो आपका क्या होगा, प्राइस बढ़ेगा घटेगा, प्राइस बढ़ेगा ना। तो इस तरह का अगर समानुपात हो, अगर इस तरह के अनुपात में रेशियो में हो, जब आप प्राइस बढ़ाएँ और आपकी संख्या मतलब संख्या बढ़ाएँ तो प्राइस भी बढ़े, तो इस तरह के काम को बोलते हैं भैया क्या, हम समानुपाते बोलते हैं, ठीक है, समानुपाते। और विक्रानुपात मतलब व्युत्क्रमानुपात एक होता है, व्युत्क्रमानुपात में क्या होता है, जैसे समय टाइम डिस्टेंस हो गया, अगर समय बढ़ाएंगे तो टाइम मतलब कि समय बढ़ाएंगे तो स्पीड क्या होगा, स्पीड क्या होगा भैया, आपको अगर समय बढ़ा दिए, देखिए speed equal to distance upon time होता है, है ना। अगर आपने समय, अगर आपने टाइम बढ़ाया, टाइम बढ़ाया तो स्पीड घट जाएगा, क्योंकि आप ही सोचिए अगर साइकिल से जा रहे हैं कहीं, साइकिल से जा रहे हैं, अगर साइकिल की स्पीड बढ़ाएंगे तो जल्दी पहुंचेंगे घर पे, तो समय घट जाएगा। स्पीड बढ़ाए समय घटा, स्पीड घटाए तो समय बढ़ जाएगा। मिल गए मित्र रास्ते में, मिल गया कोई और, है ना, कोई और मिल गया भाई, समझ रहे हैं आप लोग ना, कोई और मिल गया रास्ते में, आप उससे बात करने लगे, मित्र मिल गया कोई, उससे बात करने लगे, ठीक है। इस तरह क्या हो गया आपका, आपका डिस्टेंस मतलब कि जो स्पीड है घट गई, आप समय बढ़ गया, तो यह हो गया विक्रानुपाती में, है ना, व्युत्क्रमानुपाती।
लेकिन यहाँ पे देख रहे हैं हम, यहाँ पे क्या है, चौबीस और सात और छः साबुन से, मतलब क्या है, साबुन की संख्या बढ़ेगी तो प्राइस बढ़ेगा। तो छः से छः रुपये में चौबीस साबुन, मतलब कि छः साबुन चौबीस रुपये में, तो सात रुपये में जाहिर सी बात है ज़्यादा मिलेगा। तो कर लीजिए छः बटे सात बराबर चौबीस बटे एक्स, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, छः एक कम, छः चौके चौबीस, सात चौक अट्ठाईस, मतलब एक्स बराबर ट्वेंटी एट मिलेगा, एक्स बराबर अट्ठाईस, मतलब कि छः चौके चौबीस, एक साबुन चार रुपये का मिल रहा है आपका, है ना। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे भी बिल्कुल सामान है, बिल्कुल आराम से करना है। यहाँ पे भी बारह मजदूर एक दीवार दस दिन में बना सकते हैं, उसी दीवार को छः दिन में बनाने के लिए कितने मित्रों की आवश्यकता होगी। अब बताइए, जिसकी एफिशिएंसी ज़्यादा होगी वह ज़्यादा वर्क करेगा, जिसकी एफिशिएंसी कम होगी वह कम वर्क करेगा। यानी कि जिसकी एफिशिएंसी कम, यानी कि जिसकी क्षमता कम वह ज़्यादा दिन ले लेगा, जिसकी क्षमता ज़्यादा वह कम दिन लेगा किसी काम को करने में, सेम काम को करने में। तो वही चीज़ यहाँ पे बोल रहा है, कोई मजदूर है दस दिन में, मतलब कोई मजदूर बारह मजदूर है दस दिन में वर्क कर रहा है, यानी कि दस बटे आप लिख सकते हैं दस इधर और बारह इधर लिख सकते हैं, बारह दिन में कर रहा है। अब छः दिन में उसको करना है, छः दिन में कितना काम करेगा, तो छः लिख लेंगे इधर और इधर ले लेंगे यक्स। तो जाहिर सी बात है आप इसको सीधा कर लेंगे, इसको उल्टा कर लेंगे, चाहे जिसको उल्टा सीधा कर सकते हैं। तो दस बटे छः अगर इधर लिख रहे हैं तो इधर आपको लिखना होगा यक्स बटे बारह, यक्स बटे बारह लिखना होगा। तो बारह गुणे दस यानी कि बारह आदमी दस दिन में काम कर रहे हैं, तो छः आदमी कितने दिन में काम, छः दिन में कितने आदमी अपने मजदूरों, मजदूर को लगाना होगा, तो छः दिन करने के लिए, छः दिन में काम करने के लिए। जाहिर सी बात है अगर दस दिन लग रहा था तो दस दिन लग रहा था तो कम मजदूर थे, है ना। हमको छः दिन में करना है तो कितनी मजदूर की संख्या ज़्यादा होनी चाहिए, तो ज़्यादा आएगी। देख लीजिए छः एक कम, छः दूनी बारह, दस दूनी बीस, यानी एक्स बराबर कितना आ गया, बीस आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। देखिए सेम क्वेश्चन वही दे दिया है फिर, दस मजदूर किसी काम को दो दिन में कर सकते हैं, तो उसी काम को दो मजदूर कितने दिन में कर सकते हैं। सिंपल सा है फंडा, कुछ इसमें लगाना नहीं मित्रों। दस मजदूर किसी काम को दो दिन में कर सकते हैं, तो दो मजदूर किसी काम को कितने दिन में करेंगे, दो दो से गया, यक्स बराबर कितना आ गया, दस आ गया। आ गया कि नहीं आ गया। दो दिन में मतलब कि दस मजदूर काम कर दिए, मतलब कि मजदूर की संख्या ज़्यादा थी और दो दिन में काम हो गया। अब यहाँ पे दो दिन काम कर रहे हैं तो मजदूरों की संख्या बढ़ानी मतलब कि क्या होगी, आ, दो दिन में अगर दो मजदूर सिर्फ काम कर रहे हैं तो दिन की संख्या बढ़ेगी, संख्या अगर मजदूरों की कम होगी तो टाइम डिले होगा ही, ज़्यादा लंबा समय खींचेगा, है ना। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, ये अभी वही है सेम है, तो इसके भी वही करेंगे, इसको आप आराम से करिए। तो चलिए, छः मजदूर एक कमरा सात दिन में बनाते हैं, छः मजदूर एक कमरे को सात दिन में बनाते हैं, तो इक्कीस मजदूर, इक्कीस मजदूर उस कमरे को कितने दिन में बनाएंगे, तो सात तरीका इक्कीस, अब तीन इधर आ जाएगा तो छः बटे तीन हो जाएगा, तीन दूनी छः, यानी कि दो दिन में बनाएगा। जाहिर सी बात है ना, छः मजदूर हैं, सात दिन लग रहा है, तो अब इक्कीस मजदूर हो जाएंगे तो समय घट जाएगा ना भैया, समय घट जाएगा तो दो दिन हो जाएगा आपका राइट आंसर। चलिए इस तरह आप लगाएंगे, लगता चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यह रेलगाड़ी वाला है, टाइम स्पीड डिस्टेंस वाला। तो एक रेलगाड़ी दो घंटे में 120 किलोमीटर दूरी तय करती है, उसी चाल से वह पाँच घंटे में कितनी दूरी तय करेगी? जाहिर सी बात है, जब दो घंटे में 120 किलोमीटर जाती है तो पाँच घंटे में ज़्यादा जाएगी कि नहीं जाएगी मित्रों? जाएगी कि नहीं जाएगी? दो बटे पाँच है, दो छक्का बारह, यानी कि एक घंटे में साठ, साठ किलोमीटर जा रही है, तो पाँच घंटे में छः पच्चीस तीस, तीन सौ किलोमीटर जाएगी। ये तो मुजबानी है बिल्कुल, आप आराम से लगा सकते हैं, इसमें कुछ नहीं है। दो बटे पाँच करेंगे बराबर एक सौ बीस बटे एक्स कर लेंगे, आराम से क्रॉस करा देंगे इसको। यहाँ से दो से काटेंगे तो छक्का बारह, साठ आ गया। यक्स की वैल्यू कितनी आ गई, साठ गुणे पाँच, तो साठ गुणे पाँच कर लेंगे तो छः पच्चीस तीस आ जाएगा, है ना। चलिए अब यहाँ पे देखते हैं फोर्टी टू नंबर का क्वेश्चन। यह भी बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए चार किलोग्राम चाय का मूल्य चार सौ बीस रुपया है, चार किलोग्राम चाय का मूल्य चार सौ बीस रुपया है। अब देखिए चार, चार किलोग्राम का जब चार सौ बीस रुपया है तो बारह किलोग्राम का बढ़ेगा ना, बताइए बढ़ेगा ही ना, तो बढ़ेगा। तो आप दो तरीके से कर सकते हैं। पहले एक किलोग्राम का निकाल लीजिए। एक किलोग्राम का निकालने के लिए क्या करेंगे, चार सौ बीस बटे चार कर लेंगे तो चार एक कम चार और जीरो चार पचे बीस, ये एक किलोग्राम का आ गया। तो आपको निकालना है बारह किलोग्राम का, तो बारह गुणे एक सौ पाँच कर लीजिए, आ गया आपका राइट आंसर, आ गया भैया, कुछ नहीं करना है। बारह पच्चीस साठ को जीरो हाथ में है छः, बारह शून्य शून्य छः, बारह एक कम बारह, बारह सौ साठ रुपया आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है भैया, बारह सौ साठ रुपया। आप दो तरीके से कर सकते हैं, जैसे आप एक और किए थे अभी ना, पलट पलटी मारने वाला, चार बटे बारह कर लीजिए दोनों प्राइस को एक तरफ रख के, और चार सौ बीस बटे यक्स कर लीजिए, इस तरह भी कर सकते हैं क्रॉस करा के। बहुत बार इसको क्वेश्चन का हमने प्रैक्टिस कराया। समानुपात किसे कहते हैं? समानुपात किसे कहते हैं भैया? दो समान, दो अनुपात समान हैं तो उसे समानुपात कहते हैं। इसमें क्या पूछने वाली है, लेकिन आप वहाँ पे एग्जाम्पल देकर आएंगे, है ना। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अनुलोम समानुपात को स्पष्ट करें। अनुलोम समानुपात क्या होता है? जब दो राशियां यक्स व वाई इस प्रकार से संबंधित हों कि यक्स के बढ़ने पर दूसरी राशि, यक्स को बढ़ने पर दूसरी राशि वायु में उसी अनुपात में वृद्धि हो अथवा यक्स के घटने पर वाई में भी उसी अनुपात में कमी हो, तो ये राशियां अनुलोम समानुपाती होती हैं। याद रखेंगे। जैसे हमने कोई एग्जाम्पल ले लिखा है, मान लीजिए ए अनुपात बी, अब अगर बी बढ़ाएंगे तो ए भी बढ़ेगा, अगर ए घटाएंगे तो बी भी घटेगा। यही होता है अनुलोम समानुपाती। एक होता है प्रतिलोम समानुपाती, जो नीचे आएगा अभी। प्रतिलोम समानुपाती का मतलब ए ऐसे होता है भैया, अगर बी बढ़ाएंगे तो ए, बी बढ़ाए तो ए घटेगा, अगर बी घटाएंगे तो ए बढ़ेगा। जैसे देखिए कैसे हम बताएं आपको, देखिए कैसे, अगर हम बोलेंगे एक बटे दो की वैल्यू बताइए तो बोलेंगे जीरो दशमलव पाँच, अगर बोलेंगे एक बटे पाँच की वैल्यू बताइए तो क्या बोलेंगे जीरो दशमलव दो। देखिए घट रहा है कि नहीं वैल्यू, नीचे की संख्या बढ़ती जा रही है तो पूरा का पूरा वैल्यू घटता आ रहा है। उसी तरह है प्रतिलोम यह, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। <clears throat> तो दोनों आप समझ गए होंगे।
फोर्टी सिक्स की तरफ देखिएगा, एक छात्रावास में पचास छात्रों हेतु चालीस दिनों का भोजन है। ठीक, एक छात्रावास है भैया, उसमें पचास छात्रों के हेतु कितने दिन का भोजन है, चालीस दिनों का भोजन है। भोजन सामग्री, यदि छात्रावास में तीस छात्र और आ गए, तीस छात्र और आ जाते हैं तो भोजन की सामग्री कितने दिनों में समाप्त हो जाएगी। तो इसमें कुछ कुछ नहीं है दोस्तों, सिंपल सा फंडा है कि आपको क्या करना है। देखिए वही उल्टा पुल्टा वाला करना है आपको, है ना। देखिए पचास छात्र थे, पचास छात्र थे जब तक, तब तक आराम से वह चालीस दिन में भोजन को ख़त्म कर सकते थे। लेकिन अब क्या हुआ, छात्रों की संख्या बढ़ी, तीस हो गई, तो पचास तीस अस्सी हो गए, तो अस्सी गुणे यक्स कर लेंगे, अस्सी गुणे यक्स कर लेंगे तो चालीस से कम चालीस, चालीस दूनी अस्सी, पच्चीस दिन लगेगा, पच्चीस दिन लगेगा भैया, इसका राइट आंसर पच्चीस आ जाएगा। ठीक है मित्र, चलते हैं आगे, है ना। दो गुणात्मक प्रतिलोम कितना होता है। अब ये दो का गुणात्मक प्रतिलोम, अगर गुणात्मक प्रतिलोम की बात करता है दो का, तो बस दो को पलट दीजिए। अब बोलेगा एक बटे दो का गुणात्मक प्रतिलोम बताइए तो दो कर देंगे, बोलेगा एक बटे तीन का गुणात्मक प्रतिलोम बताइए तो तीन कर देंगे, बोलेगा तीन का बताइए तो एक बटे तीन कर देंगे। ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट देखिए उनचासवें नंबर का क्वेश्चन। उनचासवें नंबर में क्या बोल रहा है, दस के पावर माइनस वन को परिमेय संख्या के रूप में लिखें। दस के पावर माइनस वन को परिमेय संख्या क्या होती है, दस के पावर माइनस वन का मतलब क्या हो जाएगा, एक बटे दस हो जाएगा। अगर यही चीज़ रहता एक बटे दस के पावर माइनस वन तो हो जाता ऊपर जाके दस हो जाता सिर्फ। ठीक है ना, यह होता है दोस्तों, इस तरह इसको हम लोग लगाते हैं, है ना मित्र। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अब देखिए यहाँ पे इक्यावन नंबर का क्वेश्चन बेहद आसान क्वेश्चन है दोस्तों, इक्यावन नंबर, क्योंकि अब हम बहुत ज़्यादा क्वेश्चन कर लिए ना, पच्चीस एक छब्बीसवां क्वेश्चन है। चलिए ये लास्ट क्वेश्चन है, क्योंकि पच्चीस पच्चीस ही रखेंगे तभी सही रहेगा, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं किया जाए। बारह गायें अथवा आठ भैंसें, भैंस जो है एक चारागाह को, एक चारागाह की घास दस दिन में चर सकती है। बारह गाय है और आठ भैया बफेलो है जो कि मिलकर दस दिन में घास को चर सकती है। तो बताना है तीन गाय और तीन भैंस कितने दिन लगाई। तो सिंपल है, आप लगा सकते हैं और टाइम एंड डिस्टेंस वाला, टाइम एंड वर्क वाला लगा सकते हैं। बारह गाय प्लस मतलब बारह गाय जो हैं काऊ, बारह काऊ जो हैं और आठ, आठ कर लीजिए, आठ बफेलो है, बफेलो है कितने दिन में, दस दिन में लगा रही है, समय दस दिन लगा रही है, दस दिन लगा रही है भैया। तो बस इस यहाँ पे आपको क्या करना है, पहले बारह गाँव को चरने के लिए आठ भैंस, मतलब यह अथवा किया है ना भैया, देखिए गलत हो गया, यहाँ अथवा किया मतलब दोनों चरेंगे बराबर। अगर बारह गाय की बात करेंगे तो गुणे दस करेंगे, यह भी दस दिन में चल रहा है, तो आठ बफेलो की बात करें तो यह भी दस दिन में चल रहा है। ठीक है, दोनों के संग दोनों बराबर बराबर चल रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए चार तीन बारह, चार दूनी आठ और दस दस से चला गया, यानी कि काऊ और बफेलो का जो एफिशिएंसी आ गया, क्षमता आ गया, दो बटे तीन आ गया, दो बटे तीन आ गया। मतलब काऊ जो है ना वह दो दिन मतलब दो एफिशिएंसी है और, और बफेलो की तीन एफिशिएंसी है। तो यहाँ पे लिख लीजिए एक तरफ आप, काऊ बटे बफेलो बराबर दो बटे तीन, दो बटे तीन है, काऊ का दो है बफेलो का तीन है, तो तीन दो पाँच हो गया ना। तो हमको क्या पूछ रहा है, पहले टोटल वर्क बता दीजिए, टोटल वर्क कितना है, तो तीन दो पाँच, पाँच हुआ ना। अब पाँच, अब किसी एक में गुणा कर लीजिए, दस पचे पचास, चाहे दो का, दो का उठा के दस में गुणा कर लीजिए, चाहे एक मिनट बारह गाय है ना, तो दो का गुणा चाहे बारह में कर लीजिए, दो गुणे बारह, देखिए दो गुणे बारह गुणे दस कर लीजिए, ये भी टोटल वर्क आ जाएगा आपका। या फिर तीन बफेलो का है तो तीन गुणे आठ गुणे दस कर लीजिए, ये दोनों सेम आएंगे। देखिए कैसे, बारह दूनी चौबीस, यानी कि बारह दूनी चौबीस गुणे दस करेंगे तो दो सौ चालीस टोटल काम आ गया। इस तरह आठ एक चौबीस गुणे दस करेंगे तो यहाँ से भी दो सौ चालीस टोटल काम आ गया, किसी को भी, क्योंकि दोनों बराबर थे ना, दोनों बराबर थे, दो सौ चालीस हमारा टोटल काम आ गया। अब यहाँ से हमको दो चीज़ मिला, पहले तो मिला काऊ बटे बफेलो का रेशियो मिल गया, क्षमता का दो बटे तीन, और टोटल वर्क मिल गया हमें कितना, दो सौ चालीस। अब क्या पूछ रहा है उसको देखते हैं। पूछ रहा है तीन गाय और तीन भैंस मिलके कितने दिन में भैया चारा चर जाएंगी, है ना, चर सकेंगी। तो दो मतलब तीन गाय है तो एक गाय का एफिशिएंसी दो है, तो तीन दूनी छः, छः हो गया, छः हो गया ना। और तीन भैंस है तो तीन त्रिका नौ, नौ छः पंद्रह, पंद्रह, पंद्रह आ गया। अब पंद्रह को क्या करेंगे भैया आप, देखिए पंद्रह को आप इस तरह, देखिए इस तरह भी कर सकते हैं मित्र, है ना। इस तरह करने से कोई फ़ायदा नहीं है, आप सीधा साधा पंद्रह का गुणा पंद्रह डिवाइड बाई दो सौ चालीस टोटल वर्क आया था कर लेंगे, दो सौ चालीस बटे पंद्रह कर लेंगे, तो पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह एकम पंद्रह बचा कितना भैया, पाँच चार नौ, पंद्रह छक्का नब्बे। आपका टोटल जो आ जाएगा, तीन गाय और तीन भैंस मिलकर जो काम करेंगी वह सोलह दिन में करेंगी। इसमें कुछ नहीं था, कुछ भी नहीं था, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था। अगर नहीं समझ में आया है तो आप फिर से बोलेंगे, लास्ट लास्ट वीडियो, लास्ट प्रश्न सर फिर से बता दीजिए, उसको फिर से बता देंगे हम नेक्स्ट डे। ठीक है मित्रों, चलिए इसको आप फटाफट शेयर करिए, थोड़ा सा हेल्प करिएगा हम लोग का दोस्तों, है ना। चलिए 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 फटाफट मित्रों, अपना ध्यान रखिएगा, मस्ती के साथ पढ़ाई करिए, एग्जाम बहुत पास है, और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में शेयर करिए। ठीक है मित्र, धन्यवाद।